कोरोना के वैश्विक संकट के दौर में भी योगी ने अपने फैसलों से रचा इतिहास। गोरखपुर न्यूज के नजरिए से 2020 में योगी सरकार के 20 सर्वाधिक महत्वपूर्ण फैसले। योगी सरकार ने दुनिया को दिया कोरोना से लड़ने का नया माडल,विकास, तरक्की, रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य और कृषि क्षेत्र में उम्मीद से बेहतर काम। नमस्कार, गोरखपुर न्यूज में आपका स्वागत है। मैं पूजा वर्मा। चुनौतियों को अवसर में बदलना उनकी फितरत है। साधारण परिस्थितियों में भी असाधारण फैसले लेना उनकी पहचान है। अगर हालात असाधारण और चुनौतियां बेशुमार हो, तब उनकी ऊर्जा, लगन और निर्णय आम आदमी को हतप्रभ करने वाले होते हैं। वैश्विक संकट कोरोना में उन्होंने अपने तमाम फैसलों से इसे साबित भी किया। बात आबादी के लिहाज से देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की हो रही है। अपने पिता के अंतिम संस्कार में ना जाकर उन्होंने साबित किया कि कोरोना के अभूतपूर्व संकट में उनके लिए प्रदेश की 23 करोड़ जनता का हित ही सर्वोपरि है। इसके अलावा भी जब 2020 में कोरोना के कारण पूरी दुनिया में सब कुछ स्याह दिख रहा था, उस समय भी अपने मुख्यमंत्री के कई फैसलों की देश और दुनिया में सराहना हुई। गुजर रहे साल में ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण फैसलों पर एक नज़र गोरखपुर न्यूज के नजरिए से। वक्त कठिन था और चुनौती सबसे मुश्किल। साल 2020 दुनिया में कोरोना लेकर आया। विकराल संकट से जूझती सरकारों के सामने लोगों की जान बचाने के साथ विकास का पहिया पटरी पर बनाए रखने की दोहरी और बेहद कठिन चुनौती थी। लेकिन योगी सरकार की तैयारी हर मुश्किल पर भारी पड़ी। इस दौरान बिना थके लगातार उन्होंने विकास, तरक्की, रोजगार, शिक्षा, कृषि और स्वास्थ्य के क्षेत्र में अभूतपूर्व और अकल्पनीय काम किए। उनके साहसिक फैसलों ने जहां एक तरफ कोरोना को मात दी, वहीं दूसरी तरफ विकास के पहियों को भी गति। उनकी अगुवाई में इस दौरान रोजगार, व्यापार, शिक्षा, सुरक्षा, निवेश, उद्योग, गो संरक्षण, महिला, युवा, गरीब, किसान और मजदूरों के लिए सबसे ज्यादा काम किया। एक से एक बड़े फैसले लेकर न सिर्फ उत्तर प्रदेश में विकास की गति तेज की, बल्कि देश और दुनिया के सामने कोरोना से लड़ने और जीवन को गतिमान रखने का नया मॉडल भी पेश किया। अयोध्या में राम मंदिर निर्माण से लेकर दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म सिटी बनाने के फैसले तक योगी सरकार ने 2020 में 20 ऐसे बड़े फैसले किए जिन्होंने उत्तर प्रदेश की दशा और दिशा बदल दी। अयोध्या में भव्य राम मंदिर निर्माण की नींव पूजन। करीब 500 वर्षों की प्रतीक्षा के बाद देश दुनिया में करोड़ों हिंदुओं के आराध्य मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के भव्य मंदिर का शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों करवाने के साथ ही योगी सरकार ने अयोध्या और आसपास के तमाम इलाकों के विकास का सबसे बड़ा खाका खींच दिया। अयोध्या और आसपास के क्षेत्रों के कायाकल्प के जरिए वह उत्तर प्रदेश को दुनिया में सबसे बड़े पर्यटन स्थलों की सूची में शामिल कराने की तैयारी में जुट रहे हैं।
लव जिहाद के खिलाफ कानून बनाया। पहचान छिपाकर महिलाओं के साथ छल कर के शादी करने वालों के खिलाफ योगी सरकार ने कड़ा कानून बनाया। आज कई राज्य इसकी नकल कर रहे हैं। महिलाओं से छेड़खानी, यौन अपराध करने वालों के चौराहों पर पोस्टर लगाने का फैसला, महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार करने वालों को सबक सिखाने के लिए योगी सरकार ने ऐसे लोगों के पोस्टर चौराहे पर लगाने का फैसला किया। महिलाओं के स्वावलंबन के लिए मिशन शक्ति, महिलाओं की सुरक्षा और सम्मान के साथ नवरात्रि के पहले दिन से शुरू मिशन शक्ति के जरिए वह उनको स्वावलंबी भी बना रहे हैं। इसके लिए प्रदेश भर में थाने, तहसीलों और ब्लॉकों में महिला हेल्प डेस्क समेत महिलाओं की सुविधाओं के लिए कई योजनाएं शुरू की। माफियाओं के महलों पर बुलडोजर। अपराधियों, माफियाओं की संपत्ति सीज करने के साथ ही उनकी अवैध इमारतों पर बुलडोजर। वर्षों से लोगों के लिए आतंक बने उत्तर प्रदेश के माफियाओं और अपराधियों के खिलाफ योगी सरकार ने सबसे बड़ा और प्रभावी अभियान चलाया। अपराधियों की संपत्ति सीज करने के साथ ही उनकी अवैध इमारतों पर सरकार ने बुलडोजर चलवाया। दंगाइयों से वसूली, उपद्रवियों, दंगाइयों द्वारा क्षतिग्रस्त की गई सरकारी संपत्तियों के नुकसान की उन्हीं से वसूली के लिए योगी सरकार ने रिकवरी अध्यादेश जारी किया। दंगे और बेवजह के प्रदर्शन कर शांति व्यवस्था बिगाड़ने वाले उपद्रवियों के पोस्टर चौराहे पर लगाने का फैसला योगी सरकार ने किया। गोहत्या पर 10 साल की जेल। गोहत्या पर 10 साल की सजा और 5 लाख रुपए के जुर्माने का कानून बनाकर गोकशी पर प्रभावी रोक लगाई। विशेष सुरक्षा बल का गठन। यूपीएसएसएफ का गठन योगी सरकार ने सीआईएसएफ के तर्ज पर यूपी में विशेष अधिकार वाले विशेष सुरक्षा बल का गठन कर सुरक्षा व्यवस्था को और मजबूत किया। योगी सरकार ने सेना और अर्धसैनिक बलों के शहीद जवानों के परिजनों को सहायता राशि 25 लाख से बढ़ाकर 50 लाख कर दिया। कमिश्नरेट सिस्टम लखनऊ और नोएडा में पुलिस कमिश्नरी सिस्टम लागू कर पुलिस व्यवस्था को नया रूप देने की कोशिश योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश में शुरू की। बैंक सखी। बैंक सखी योजना के तहत करीब अस्सी हजार ग्रामीण महिलाओं को रोजगार से जोड़ने की अनूठी शुरुआत योगी सरकार ने की। अपनों के सम्मान और सुरक्षित घर वापसी। कोविड के दौरान प्रवासी मजदूरों को उनके घरों तक पहुंचाने का साहसिक फैसला योगी सरकार ने लिया। बसों और ट्रेनों के जरिए दूसरे प्रदेशों से अपने प्रदेश के लोगों को वापस लाने के साथ ही योगी सरकार ने दूसरे प्रदेशों के मजदूरों को भी उनके घरों तक पहुंचाया। कोरोना में जरूरतमंदों का ख्याल। लॉकडाउन के दौरान भोजन और दवा के साथ 40 लाख से अधिक मजदूरों को एक हजार रुपए का भत्ता योगी सरकार ने दिया। फिल्म सिटी। नोएडा में दुनिया की सबसे बड़ी और भव्य फिल्म सिटी बनाने का योगी सरकार ने न सिर्फ फैसला किया बल्कि उसके लिए जमीन चिन्हित कर रूपरेखा भी पेश कर दी।
जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। योगी सरकार ने नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के निर्माण के लिए लोगो और डिज़ाइन तय करने का काम भी 2020 में किया। इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में भी और भी जिन कामों की शुरुआत हुई, वे आगे सूबे के विकास में मील का पत्थर साबित होंगे। Purvanchal expressway, Bundelkhand expressway, Ganga expressway, Kushinagar international airport के साथ बेहतर एयर कनेक्टिविटी के लिए निर्माणाधीन एयरपोर्ट इसके उदाहरण हैं। योगी सरकार ने गंगा एक्सप्रेसवे निर्माण के लिए भूमि अधिग्रहण की शुरुआत 2020 में कर इसके निर्माण की राह साफ कर दी। सबके लिए सस्ता और बेहतर स्वास्थ्य। सभी को बेहतर स्वास्थ्य सेवा देने के लिए योगी सरकार ने डॉक्टरों के लिए 10 साल तक सरकारी नौकरी अनिवार्य करने का कानून पास किया। इसके तहत हर चिकित्सक को डिग्री प्राप्त करने के बाद सरकारी अस्पतालों में 10 साल की सेवा अनिवार्य रूप से देनी होगी। लोगों को पास में ही इलाज की अद्यतन सुविधा मिले, इसके लिए मुख्यमंत्री आरोग्य मेले की भी उन्होंने शुरुआत कराई। मंडल स्तर पर मेडिकल कॉलेजों के साथ अब हर जिले में मेडिकल कॉलेज और प्रमुख महानगरों में सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनाने की भी पहल हो चुकी है। चार साल और चार लाख रोजगार। कोरोना के दौरान युवाओं को रोजगार से जोड़ रही योगी सरकार ने चार लाख से ज्यादा नौकरियां दी। मिशन रोजगार के तहत अब तक 20 लाख से ज्यादा लोगों को स्वरोजगार मिल चुका है। वित्तीय वर्ष का लक्ष्य 50 लाख का है। पूरे साल रही ओडीओपी की धूम। स्थानीय उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए ओडीओपी एक जिला एक उत्पाद के तहत बड़ी योजनाओं की शुरुआत योगी सरकार ने 2020 में की। एमएसएमई को राज्य के आर्थिक विकास की रीढ़ बनाने का फैसला योगी सरकार ने 2020 में लिया। यह उनकी ही पहल का नतीजा था कि इस दीपावली को मिट्टी के दियों की धूम रही। गंगा यात्रा गंगा यात्रा के जरिए आस्था का सम्मान। बिजनौर से बलिया तक की गंगा यात्रा में आस्था के सम्मान के साथ अपनी नदी संस्कृति के प्रति लोग जागरूक हुए। रिकॉर्ड पौधरोपण से लोगों में पर्यावरण के प्रति जागरूकता आई। पहली बार सूबे में डिफेंस एक्सपो। पहली बार उत्तर प्रदेश में डिफेंस कॉरिडोर को केंद्र में रखकर लखनऊ में डिफेंस एक्सपो का आयोजन हुआ। हर घर नल योजना। बुंदेलखंड और विंध्य क्षेत्र की प्यास बुझाने के लिए हर घर नल योजना की शुरुआत हुई।